डैंड्रफ़ या बालों में रूसी एक ऐसी समस्या है जिससे बहुत से लोग परेशान रहते हैं। एक ऐसी दिक्कत जो बार बार जाकर वापस आ जाती है। हो सकता है आपको जानकर यह आश्चर्य हो कि डैंड्रफ़ मुख्य रूप से एक Fungus के कारण होता है। सामान्य तौर पर डैंड्रफ़ लगभग हम सभी की त्वचा पर प्राकृतिक रूप से होता ही है, लेकिन इनमें से आधे लोगों में यह समस्या बन जाता है। उसमें से भी एक-तिहाई लोग ऐसे होते हैं जिनमें यह समस्या इस कदर हो जाती है कि उनका बाहर आना जाना मुश्किल हो जाता है। डैंड्रफ़ की समस्या यूं तो बेहद सामान्य है, लेकिन कई बार सामाजिक स्तर पर यह शर्मिंदगी का कारण भी बन जाती है। कई लोगों ने यह स्वीकार किया है कि उन्होंने सामाजिक समारोह में जाना और लोगों से मिलना जुलना इसलिए कम कर दिया क्योंकि उनके डैंड्रफ़ के कारण उन्हें शर्मिंदगी महसूस होती है। लेकिन डरिए नहीं, डैंड्रफ़ से निपटने के कुछ कारगर तरीके मौजूद हैं। डैंड्रफ़ के लिए मुख्य रूप से जो Fungus जिम्मेदार है उसे मालासेजिया ग्लोबोसा कहते हैं। मुख्य रूप से इसी Fungus के कारण बालों में डैंड्रफ़ होता है। ये Fungus हमारी त्वचा और हमारे बालों का तेल सोख लेता है, लेकिन जब ये ऐसा करता है तो ठीक उसी समय ये ओलिक एसिड प्रोड्यूस करता है, जिसकी वजह से हमारी त्वचा में खुजली हो सकती है। कुछ लोगों में ये प्रतिरक्षा प्रतिक्रिया को रोक देता है, जिसकी वजह से सिर की त्वचा से सूखी परतें निकलकर झड़ने लगती हैं। वायु प्रदूषण इसे और बदतर कर देता है, जबकि सूरज की यूवी किरणें इस स्थिति को नियंत्रित करने में मददगार हो सकती हैं। ऐसे में डैंड्रफ़ से छुटकारा पाने के लिए Scalp में तेल लगाना बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। ये Fungus मालासेजिया ग्लोबोसा आपके बाल और त्वचा में मौजूद प्राकृतिक तेल को सोखता है। ऐसे में इस तेल को धोना या साफ करना ज्यादा मददगार साबित हो सकता है। हालांकि कुछ केमिकल्स ऐसे हैं जिनकी मदद से इसे खत्म किया जा सकता है। सबसे असरदार एंटी फंगल केमिकल माइकोनाजोल और कैटेकोनाजोल हैं। कुछ शैम्पू में कैटेकोनाजोल का प्रयोग किया जाता है, लेकिन माइकोनाजोल फिलहाल सिर्फ त्वचा पर लगाई जाने वाली क्रीम में ही उपलब्ध है। हालांकि जानवरों के लिए उपलब्ध कुछ शैम्पू में माइकोनाजोल केमिकल होता है। हालांकि आपको लग सकता है कि एंटी फंगल शैम्पू का असर कुछ समय बाद नहीं रह जाता, इसलिए आपको समय समय पर इन विकल्पों को दोबारा से इस्तेमाल करने की जरूरत होती है। कोल टार शैम्पू त्वचा के टर्नओवर की प्रक्रिया को धीमा कर सकते हैं। इसके अलावा सैलिसाइलिक एसिड युक्त शैम्पू फ्लेक्स से छुटकारा पाने में मदद दे सकते हैं। हालांकि जिंक या सेलेनियम युक्त शैम्पू भी Fungus की रोकथाम में सहायक हो सकते हैं। ऐसे में डैंड्रफ़ से राहत पाने के लिए कई तरह के उपाय अपनाए जा सकते हैं। शोधकर्ताओं ने मालासेजिया के जेनेटिक कोड को सीक्वेंस किया है और इसकी मदद से इस Fungus से निजात पाने के लिए ज्यादा कारगर दवाओं को विकसित करने पर काम किया जा रहा है। डैंड्रफ़ एक बेहद सामान्य स्किन कंडीशन है। आमतौर पर डैंड्रफ़ के फ्लैक्स गहरे रंग के बालों में साफ तौर पर नजर आते हैं और जब ये समस्या बढ़ जाती है तो डैंड्रफ़ कंधों पर भी नजर आने लगता है। इस स्थिति में आपको Scalp रूखा महसूस हो सकता है और आपको खुजली भी हो सकती है। सबसे आसान उपाय तो यही है कि आप कोई भी अच्छा एंटी डैंड्रफ शैम्पू इस्तेमाल करें। इसमें भी कई तरह के ब्रांड आपको मिल जाएंगे। जिन शैम्पू में ये केमिकल हो उन्हें आप डैंड्रफ़ की रोकथाम के लिए खरीद सकते हैं। Zinc pyrithione, salicylic acid, selenium sulphide, ketoconazole, coal tar. अगर डैंड्रफ़ की समस्या बहुत ज्यादा है तो करीब एक महीने तक एंटी डैंड्रफ शैम्पू का इस्तेमाल करके देखें।
आप चाहें तो एक से ज़्यादा एंटी डैंड्रफ शैम्पू इस्तेमाल करके देख सकते हैं, जिससे आपको ये समझ आ जाएगा कि आपके बालों के लिए ज़्यादा अच्छा कौन सा है। डैंड्रफ़ साफ सफाई की कमी के कारण नहीं पनपता, लेकिन हाँ ये ज़रूर है कि अगर आप अपने बालों को साफ नहीं रखते तो ये ज़्यादा स्पष्ट तौर पर दिखाई देने लगता है। तनाव के कारण और ठंडे मौसम में डैंड्रफ़ होने की आशंका काफ़ी बढ़ जाती है।